तो आज हम बात करने वाले how to make alcohol from molasses, एक और बहुत ज़्यादा important topic from homoeopathic pharmacy. तो ये यूजुअली टेन मार्क्स, कभी-कभी तो ट्वेंटी मार्क्स की भी क्वेश्चन आ सकती है। तो मैं आपको जितने पॉइंट बता रहा हूँ ये आप लिखते तो आपको मैक्सिमम मार्क्स अचीव होंगे। तो पहले मैं बताऊँगा इसके प्रोसेसेस के बारे में, डायग्राम से पहले समझाऊंगा कि ये देखिए डायग्राम से मैंने समझाया है, और नेक्स्ट में स्टेप बताऊँगा कि आपको लिखना कैसे है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं और बने रहिए लास्ट लास्ट तक और आपको पूरा अच्छे से समझ में आएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो पहले तो बात करते हैं what is molasses, आखिर मोलासेस होता क्या है जो अल्कोहल बनाने में यूज़ होता है। तो मोलासेस क्या होता है? It is a thick dark liquid. ये एक थिक है, गाढ़ा डार्क लिक्विड है, एक मतलब डार्क लिक्विड है, रंग उसका डार्क है, डार्क लिक्विड है। It contains fifty to sixty percent sugar. इस मोलासेस में शुगर का जो कंसंट्रेशन होगा वो फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट होगा, ठीक है। And it is a waste by product produced after crystallization of sugar. तो जब क्रिस्टलाइजेशन ऑफ शुगर का प्रोसेस होते रहता है, उसके बाद जब क्रिस्टलाइजेशन ऑफ शुगर का प्रोसेस खत्म हो जाता है, तब हमको एक वेस्ट बाय प्रोडक्ट मिलता है, एक यूजलेस प्रोडक्ट मिलता है, ठीक है, जिसका कोई यूज़ नहीं है उस क्रिस्टलाइजेशन ऑफ शुगर में, ठीक है। लेकिन हम लोग का ये यूज़ हो जाएगा अल्कोहल बनाने में। तो ये एक बाय प्रोडक्ट था जो निकला था, वेस्ट बाय प्रोडक्ट था, लेकिन अब ये यूज़ हो रहा है अल्कोहल बनाने में। तो ये waste by product produce from crystallization sugar. तो होप आपको क्लियर हो गया हो कि मोलासेस क्या होता है और इस मोलासेस से अल्कोहल बनता है और उसका प्रोसेस मैं बताऊंगा। तो अब मैं डायग्राम से आपको समझाता हूँ कि मोलासेस कैसे बनता है ताकि आपको लिखने में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे मोलासेस हम लोगों ने लिया, यहाँ पे 50 टू 60% शुगर प्रेजेंट है मोलासेस में, जैसे मैंने बताया। अब यहाँ पे एच टू ओ जो है वो डाल दिया गया। एच टू ओ क्यों डाला गया? ताकि डाइल्यूट कर सके हम लोग मोलासेस को। और मोलासेस का जब अब कंसंट्रेशन हो गया टेन परसेंट शुगर ही, क्योंकि हम लोगों ने डाइल्यूट कर दिया, ज़्यादा वाटर डाल दिया, तो अब जो fifty to sixty percent sugar था अब वो टेन परसेंट शुगर हो गया, ठीक है, टेन परसेंट शुगर हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, हम लोगों ने अमोनियम सल्फेट डाला इस सॉल्यूशन में, फिर हम लोगों ने H two S O four डाला। H two S O four क्यों डाला? एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करने के लिए। और फिर हम लोगों ने ईस्ट डाल दिया, ईस्ट डाला फर्मेंटेशन करने के लिए, और इसे वो गर्म करने लगे ये सॉल्यूशन। गर्म करने के बाद क्या हुआ कि फर्मेंटेशन तो होने लगा। फर्मेंटेशन में क्या होता है, सी ओ टू निकलता है, तो सी ओ टू निकल गया। अब कुछ देर बाद जब हम लोगों ने दो तीन दिन तक इसे प्रोसेस किया तो वॉश बन जाता है। वॉश, ये वॉश यहाँ पे वॉश स्टेप होगा, तो वॉश बन जाता है। वॉश क्या होता है, वॉश क्या होगा, wash is a fermented liquid produce from molasses containing 50% ethyl alcohol. इस वॉश में fifteen percent, fifteen percent ethyl alcohol होगा, ठीक है, वॉश। अब इस वॉश को फर्दर हम लोग को और इथाइल अल्कोहल चाहिए तो कॉफ़ीज डेस्टिलेटर स्टिल में डालेंगे हम लोग, और उसके बाद इथाइल अल्कोहल बन जाएगा लास्टली 95% का कंसंट्रेशन का। तो अब हम स्टेप्स देखते हैं जो एग्जाम में कैसे लिखना है स्टेप्स इसका।
ताकि मैक्सिमम मार्क्स अचीव हो सके। तो पहले molasses plus water to make a solution of sugar of ten percent strength. तो मैंने बताया मोलासेस जिसमें fifteen, fifty to sixty percent sugar था, उसमें वाटर डाल दिए और उसको डाइल्यूट कर दिए। अब उसमें जो शुगर स्ट्रेंथ हो गया टेन परसेंट हो गया। अब क्या किए, small amount of ammonium sulphate हम लोग ऐड कर दिए, जो केमिकल ऐड करना है अमोनियम सल्फेट ऐड किए। अब क्या हो रहा है कि उसके बाद क्या होगा, H two S O four is added to adjust the P H to four point five, ठीक है। तो H two S O four क्या होता है, एसिड होता है। अब हम लोगों ने एसिड डाल दिया ताकि सॉल्यूशन का जो पी एच है घट जाए और वो फोर पॉइंट फाइव पे आ जाए। अब इस सॉल्यूशन को हम लोगों ने वार्म कर दिया at twenty five to thirty degree Celsius, ठीक है। Now yeast is added, yeast हम लोगों ने ऐड कर दिया। ईस्ट का क्या काम है, फर्मेंटेशन कर देता है। तो अब ईस्ट जब ऐड होगा तो formation, fermentation take place in anaerobic atmosphere, oxygen के एब्सेंस में फर्मेंटेशन होने लगेगा। उसके बाद fermentation is carried out for two to three days for fifty hours. Fermentation जो है हम लोगों ने छोड़ दिया, कैरिड आउट हो रहा है दो से तीन दिन तक, और अपने आप जो सी ओ टू का इवोल्यूशन हो रहा है वो स्टॉप हो जाएगा। तो invertase and zymase enzyme present in the yeast decompose cane sugar to ethanol. तो ईस्ट में क्या हम लोगों ने डाला, तो ईस्ट जो फर्मेंट करता है तो उसमें क्या एंजाइम प्रेजेंट रहता है, इन्वर्टेज प्रेजेंट रहता है और जाइमेज प्रेजेंट रहता है, ठीक है। वो क्या करता है कि डिकम्पोज कर देता है शुगर, केन शुगर को इथेनॉल में। अब हम लोगों को पता है कि मोलासेस जो है केन शुगर का ही बाई प्रोडक्ट है, तो इसलिए यहाँ पे केन शुगर लिखा गया है, ठीक है। Now this kind of alcohol contains fifty percent of ethyl alcohol known as wash. तो ये फर्मेंटेशन जब कंप्लीट हुआ तो हम लोग को एक सॉल्यूशन मिलेगा जिसको हम लोग वॉश बोलेंगे, और उस वॉश में पंद्रह परसेंट इथाइल अल्कोहल रहेगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वॉश का क्वेश्चन वाइवा में आपसे पूछा जाएगा, ए आई पी जी टी में पूछा जाएगा, फिर आपका थ्योरी में पूछा जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। Coming to the next part, अब जब वॉश बन गया तो अब क्या हुआ कि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन उस वॉश का कर देंगे हम लोग कॉफ़ी स्टिल में, ठीक है। कॉफ़ी स्टिल एक आ, ये मतलब एक तरह का इंस्ट्रूमेंट बोल लीजिए जिससे हम लोग फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कर सकते हैं। तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन हम लोगों ने कर दिया वॉश का विद कॉफ़ी स्टिल। अब क्या हुआ, लास्टली हमें मिल गया alcohol of ninety five percent strength is received at distillate. तो डेस्टिलेट हम लोग को मिल गया, डिस्टिलेशन करने के बाद जो रिजल्ट मिला वो अल्कोहल मिला जिसमें 95% अल्कोहल है। इससे ही हम मतलब हम लोग को एक तरह से लास्टली जो हम लोग को चाहिए था अल्कोहल वो हम लोग को मिल गया इथाइल अल्कोहल, और उसका परसेंटेज कितना हुआ, 95% इथाइल अल्कोहल हम लोग को मिल गया। सो ये थी प्रोसेस पूरी कैसे मिलती है। और so subscribe to YouTube channel for more interesting videos like this. So hope आप लोग uh, ने समझ समझ लिया होगा ये पूरे प्रोसेस को, how alcohol is made from molasses. So बहुत इजी टॉपिक था, मैंने अच्छे से समझाने की कोशिश की, होप uh, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you for watching.